Students, I am Shaifali Aggarwal, welcome back to my channel. तो आज हम करेंगे Arihant बुक का class 9 term 2 का practice paper 3 हम करेंगे। तो इस वीडियो में हम करने वाले हैं ग्रामर और राइटिंग सेक्शन, ठीक है। लिटरेचर सेक्शन जो होगा वो आपका पार्ट 2 में आएगा, ठीक है। अब आपको पता है रीडिंग सेक्शन तो मैं करवाती हूँ नहीं, क्योंकि इसमें पैसेज आपको गिवन है, आपको खुद ही बहुत अच्छे से इस पैसेज को पढ़ना है और फिर आपको क्वेश्चन से क्या करने हैं, आंसर देने हैं, राइट। दो पैसेजेस गिवन हैं इसके अंदर, तो दोनों ही आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं, ठीक है। चलिए आगे आप देख सकते हो ये पूरा पैसेज दे रखा है, ये आपको सारे क्वेश्चंस आपको गिवन है। तो अब हम आ जाते हैं ग्रामर और राइटिंग सेक्शन पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 है आपका, जिसमें लिखा है attempt any 5 questions from the following 7 questions. मतलब कोई किसी भी 7 क्वेश्चंस आपको गिवन है, इसमें आपको कोई से भी 5 अटेम्प्ट करने हैं, ठीक है। 1 1 मार्क्स के आपके हैं, राइट। तो फर्स्ट हम देख लेते हैं, I expect you dash graduate from the school by this time next year and will be looking for the good job. इसमें बोला गया है कि मैं तुमसे एक्सपेक्ट करती हूँ कि स्कूल में तुम ग्रेजुएट हो जाओगे नेक्स्ट ईयर और फिर तुम अपनी जॉब भी देखोगे। मतलब इसमें फ्यूचर की बात की गई है, तो हम विल शेल का हम इसके अंदर यूज़ करेंगे। तो मैं इसमें विल का यूज़ करूँगी, तो इसमें आपका आ जाएगा विल हैव, ठीक है। आप इसमें विल हैव का इसमें यूज़ करोगे, will have graduated from the school by this time next year and will be looking for the job. यहाँ पे भी आप देख सकते हो विल लिखा, विल यूज़ किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आपको दे रखा है you look as if you are having trouble with your homework. आपको देखना है अगर आपको कोई होमवर्क में ट्रबल है, dash you like me to help you with it. तो अगर आपको पसंद है तो मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ। तो आप इसमें वुड का यूज़ करोगे, वुड यू लाइक, क्या आपको पसंद है, you like कि मैं आपकी हेल्प करूँ, तो आप इसमें क्या यूज़ करोगे, वुड का आप इसके अंदर यूज़ करोगे, ठीक है। थर्ड आपको दे रखा है the space, the place is spacious with dash room for the relaxation sounded by the restaurants, by restaurants. तो प्लेस जो है उसमें बहुत सारी स्पेस है with dash rooms for the relaxation के लिए कुछ रूम्स भी वहाँ पे अवेलेबल हैं, दैट इज रेस्टोरेंट्स में अवेलेबल हैं। तो अ लॉट ऑफ रूम्स होंगे ऑफ कोर्स, कोई आप फ्यू इसके अंदर यूज़ नहीं करोगे, तो अब बहुत सारे रूम्स जो हैं वो अवेलेबल होंगे, तो लॉट ऑफ आप यूज़ करोगे इसमें विद लॉट ऑफ, ठीक है। नेक्स्ट है दे रखा है आपको ought to go to the bed early dash night before an exam, early the night before an exam. तो सिंपली इसमें हम दा ही यूज़ करेंगे, इसमें कुछ ऐसा यूज़ नहीं होगा। अगर आप, अगर इसमें इस, ये थोड़ा ऑप्शन आपको गलत दे रखा है, इसमें ऑट टू पे यहाँ पे अंडरलाइन होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे दे रखा है, तो आप सिंपली इसमें दा यूज़ करोगे। नेक्स्ट आपको दे रखा है fifth, there dash some peoples on the street that found with one another. कुछ तो कुछ लोग हैं, तो देयर वाज सम पीपल, कुछ लोग हैं, ठीक है। आप इसके अंदर क्या यूज़ करोगे, वर का आप इसके अंदर यूज़ करोगे। अब आपको इस सेंटेंस को इनडायरेक्ट स्पीच में क्या करना है, चेंज करना है। तो she said I was waiting for the bus when she arrive. तो इसको अगर आपको इनडायरेक्ट वे में बोलना हो तो she said that she had been waiting for the bus when he had arrived, ठीक है।
I was waiting for the bus when she arrived, इसमें ऐसे लिखा है ना, I was waiting for the bus when she arrived, तो आपका क्या बन जाएगा, she said that she had been waiting for the bus, कि वो वेट कर रही थी बस का जब she had arrived. ठीक है, अब इसके अंदर यूज करोगे। आई होप आपने नोट डाउन कर लिया होगा। नेक्स्ट है आपका डायरेक्ट स्पीच। डायरेक्ट स्पीच, स्पीच में अगर इसको कन्वर्ट करना हो तो कैसे करोगे, राहुल आस्क्ड रजत ऐसे ही रहेगा, फिर ऊपर लग जाएगा, फिर उसके बाद आपका आएगा do you study reported speech before, क्या तुमने कभी स्टडी किया है रिपोर्टेड स्पीच बिफोर। ठीक है, इसमें लिखा है इफ ही हैड स्टडीज, क्या उसने स्टडी किया है, तो आप इसमें डू यू का इसमें यूज करोगे। इतना क्लियर है। चलिए आगे हम देख लेते हैं। आगे आपका आ जाता है writing section. Writing, writing section में आपका एक क्वेश्चन दे रखा है, Surabhi grandfather died, she used to love him gently and held him in the high esteem. She feel a great loss in it and write a diary entry, write it on her behalf. हमें उनके बिहाफ पे लिखनी है राइट डायरी एंट्री। ठीक है, तो आपको कुछ ये क्लूज गिवन है, आप इसमें ऐसा नहीं, इसमें लिखा नहीं है कि आपको कुछ क्लूज गिवन है, आपको सिर्फ उसके बिहाफ पे लिखना है और कुछ पॉइंट्स दे रखा है, आप इस, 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 इस पॉजिटिव पॉइंट्स को आप उसमें यूज़ कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आपको ऐसे ही लिखना है पॉइंट्स को, आप अपनी लैंग्वेज में इस पॉइंट्स को यूज़ कर सकते हो, राइट। आगे देख लेते हैं। देखो मैंने आपके लिए आंसर ऑलरेडी रेडी कर रखा है। आप ऊपर सबसे पहले डेट, अ, वगैरह लिख दोगे, टाइम लिख दोगे और फिर डियर एंट्री लिख के आप स्टार्ट करोगे। My grandfather is no more. I feel so desired with my grandfather death. I was, I लिख सकते हो, I feel so shocked with my grandfather death I, that I can't express my feeling. My grandfather dead is very shocking to me. यहाँ पे मैंने ये वाली लाइन लिख दिया, आप चाहो तो इस लाइन को मत लिखो, यहाँ पे लिख दो आप I feel so shocking. What a great human being he was. He was a gem of humanism. Cooperative थे, ready to help needy, also the soft hearted वो पर्सन थे। आप ऐसे पॉजिटिव पॉजिटिव पॉइंट्स लिख देना अगर आपका ऐसा क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो। He taught me the value of sympathy, love, affection, selfness and comparison. He was well read person. ठीक है, he used to narrate stories to me when I was younger. तो वो नरेट करते थे स्टोरीज, उसे स्टोरीज सुनाते थे जब वो यंगर थे। I loved him so much as he constantly supported me whenever I need him. वो ह-, हमेशा सपोर्ट करते थे जब भी ज़रूरत होती थी शुभी को। I feel a great loss in his death. बहुत बड़ा लॉस हुआ है उनकी डेथ से। He is no more to be my side in the physical, yet he is alive in my heart. कि वो मेरे हार्ट में जिंदा हैं। फिजिकली वो अवेलेबल नहीं है, लेकिन वो मुझे डिफरेंट सिचुएशन में गाइड करेंगे क्योंकि वो मेरे दिल में प्रेजेंट हैं।
ठीक है, तो सिंपली आपको बस यही चीज़ इसमें लिख देनी है। अगर आप इसमें कुछ और लाइंस इसमें ऐड करना चाहते हो, कुछ और पॉजिटिव लाइन आपके माइंड में हो तो आप ऐड कर सकते हो इसमें, और लास्ट में सिर्फ आपका वो उसका नाम लिखना है जो भी आपको डायरी एंट्री में गिवन हो, क्वेश्चन में गिवन हो। ठीक है, इतना क्लियर है? ओके, नेक्स्ट आपको और में दे रखा है यू आर कायरा या Nitesh, you happen to go to your friend place in a crowded bus together today. तो फ्रेंड के प्लेस पे जा रहे हो क्राउडेड बस में आज। Record your experience in the form of the diary entry. Bad experience, board the bus, so hot, pushing each other, 30 hours, sign of relief. ठीक है, देखो देखते हैं कौन कौन से पॉइंट्स मैंने नोट डाउन कर रखे हैं, फिर आप उससे आइडिया लगा के खुद आप अपने अकॉर्डिंग डायरी एंट्री लिख सकते हो। I had been planning to go to मतलब to my friend's place for the quite some time now, so I finally decided to go my friend's place today. So I decided to keep the to take the bus. The decision turn out to be the quite bad one because of the hot sweating summer heat, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी थी। The ride turned out to be the quite training and the heat and the sweat made it even more uncomfortable. To add to our miseries, the bus was very crowded and there was barely any space to sit or stand. बहुत ही कम स्पेस था खड़ा या बैठने के लिए। People were pushing each other. This decision is the worst decision I ever take. I could not wait to reach our destination and breathe a sign of relief. ऊपर जितने भी पॉइंट्स हैं मैंने सारे इसके अंदर यूज़ करे हैं, आपको समझ आ रहा होगा जैसे जैसे मैं रीड कर रही हूँ। When I finally reached my friend's place, I got and I and get off to the bus. Even though the rest of the day made us for the ride, I have sworn to never, uh, never again make the mistake of traveling by the local bus on the hot summer days. ठीक है, <clears throat> मैंने ऊपर के सारे पॉइंट्स इसमें यूज़ कर चुकी हूँ मैं ऑलरेडी। ठीक है, तो मैं आपको समझ आ गया होगा जैसे जैसे मैं पढ़ रही थी, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैंने ये चीज़ लिखी है, डायरी एंट्री लिखी है, तो आप खुद इसमें लिख सकते हो और लास्ट में आपको यहाँ पे नाम लिखना है। ठीक है, चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। फिफ्थ, अब आ जाता है आपकी स्टोरीज की बारी। तो आपको दे रखा है कंप्लीट द स्टोरी और ये दो मार्क्स का है, दो मार्क्स भी आप देख सकते हो। There was a storm bearing outside and my brother and I was sit alone at the home. Suddenly the light went off. आपको इस स्टोरी को क्या करना है, कंप्लीट करना है। ठीक है, और, और में भी आपको ये पिक्चर वाला क्वेश्चन दे रखा है, इसको हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले इसका आंसर देख लेते हैं। देखो आगे जो स्टोरी आपको दे रखी है इसे पढ़ते हैं। There was a storm burning outside and my brother and I was alone at the home. Suddenly the light went out and there was a total darkness. Light चली गई और पूरी डार्कनेस हो गई। कैसे कैसे मैंने इस स्टोरी को थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाया है, आप देख सकते हो। अगर आपके माइंड में इससे अलग भी कोई स्टोरी हो कि आप इसके आगे लिख सकते हो तो आप लिख देना। As we set up there was a strange sound from the front door which scared the daylight out of me. ठीक है, फ्रंट डोर से कुछ आवाज़ें आने लग गई। I told my brother Shivam go and see what is there. Shivam himself had jump in the fright at a sound and did not move. और वो मूव नहीं कर रहा था बिल्कुल भी। Finally I plucked up courage to go और फिर मैंने करेज किया, मैंने डोर को खोला और मैंने कुछ हॉरर देखा। वो हॉरर क्या था कि एक बहुत ही ज़्यादा कोई खड़ा है और उसका जो एक्सप्रेशन है एवरीथिंग वो बहुत गोस्ट सा लग रहा है, जैसे भूत हो गया हो। उसे देख के वो बहुत ज़्यादा शेक करने लग जाती है साइड बाय और वो जो है वो जो गोस्ट था वो शेक कर रहा था। और वो डर के क्या करती है, वो अपने डोर को बंद कर देती है और अंदर रूम की तरफ भाग जाती है ये चीज़ देखकर। ठीक है, कोई भी डर जाएगा, इतनी डार्कनेस होगी तो ये चीज़ कोई भी देख के डर जाएगा कि पता नहीं कौन है और वो शेक भी कर रहा है। For some time only the howling of the storms were heard, then to my relief the light came back. और लाइट आ जाती है। फिर वो क्या करती है, जो रूम का जो डोर है उसको ओपन करती है, सारी लाइट्स जो हैं उसको स्विच ऑन करती है। When I looked again, जब मैं दोबारा देखती हूँ तो मेरे फादर्स जो हैं, फादर जो है वो वाइट कुर्ते पजामे में विद वाइट कैप के साथ वो खड़े हैं। I was and he was totally wet from the head to toe. और वो बोल भी नहीं पा रहे हैं क्योंकि उनकी जो थॉर है, आई थिंक बारिश वगैरह हो रही होगी, ठीक है, स्टॉर्म की बात की है तो बारिश वगैरह होगी, उसकी वजह से उनकी थ्रॉट भी uh, हो चुकी है। तो he had also a high fever, उनको हाई फीवर था, तो वो क्या कर ले गई अपने ब्रदर के साथ, उनको कहाँ ले गई, हॉस्पिटल में ले गई और उनको क्या कर दिया, एडमिट कर दिया। ठीक है, ट्रीटमेंट किया डॉक्टर्स ने और डिस्चार्ज किया आफ्टर टू डेज। उसने क्या किया, सॉरी बोला अपने फादर को क्योंकि उस, वो उसको पहचान नहीं पाई। ठीक है, उन्होंने उसको फॉरगिव कर दिया और थैंक यू बोला कि मुझे आपने, कि अपने बच्चे से थैंक यू बोला कि मुझे एडमिट कर दिया हॉस्पिटल में। ठीक है, मैंने अपने फादर को हक किया, रिलीफ हुई और शिवम ने विश किया कि वो फुल जल्दी से रिकवर हो जाए। ठीक है, इतना क्लियर है, ये स्टोरी आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। आप कुछ इंटरेस्टिंग स्टोरी बना के लिख सकते हो, ज़रूरी नहीं आपको ये चीज़ इस पर ऐड करनी है, आप इंटरेस्टिंग बना सकते हो। अब और क्वेश्चन आपको गिवन है, write a story with the help of the following visual clues. अब देखो ये पिक्चर ध्यान से देखो, आपको एक रैबिट दिख रहा है यहाँ पे और ये एक लॉयन दिख रहा है। ठीक है, लॉयन क्या कर रहा है, वेल के अंदर अपने आप को ही देखकर गुस्सा कर रहा है। ठीक है, तो आपने ये स्टोरी ऑलरेडी आप पढ़ चुके हो, लॉयन और रैबिट की स्टोरी। ठीक है, तो अभी जो मैंने स्टोरी लिख रखी है बिल्कुल वही सेम स्टोरी है जो आप बचपन में ऑलरेडी पढ़ चुके हो कि एक टाइम पे क्या होता है, लॉयन होता है वो बहुत सारे एनिमल्स को फॉरेस्ट में डेली ही मारता था। एक दिन क्या हुआ, सारे एनिमल्स ने एक मीटिंग बुलाई, उन्होंने ये डिसाइड किया कि रोज़ हम उसे डेली मील देंगे, उसको लॉयन को, ठीक है, लॉयन को डेली मील देंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ कोई ना कोई एनिमल को हम भेजेंगे जिससे वो किसी को भी पकड़ के ना मार सके। So that the lion could not kill other animals, कि वो अदर एनिमल्स को ना मारे। They send this proposal to the lion and he agree to the proposal, और वो एग्री भी हो गया लॉयन। ठीक है, एक दिन क्या हुआ, अब आ जाती है रैबिट की टर्न, रैबिट की टर्न आ जाती है और रैबिट तो बहुत क्लेवर होते हैं। He hit upon a pan to kill the lion, और उसने एक प्लान बनाया कि वो लॉयन को क्या करेगा, मारेगा। तो एक दिन क्या हो जाता है कि जब उसकी टर्न थी ना, तो लॉयन वो ना बहुत लेट हो जाता है, वो लेट जाता है लॉयन के पास। तो लॉयन जो है वो गुस्से में हो जाता है, वो बोलता है कि तुम इतने लेट क्यों, मुझे बहुत भूख लग रही है। तो रैबिट बोलता है कि मुझे माफ़ कर दो, दूसरा लॉयन जो है वो मुझे मारने की कोशिश कर रहा था, मैं बहुत मुश्किल से बच के आया हूँ। तो लॉयन बहुत ही शॉकिंग उससे बोलता है कि अनदर लॉयन इस फॉरेस्ट में, इस फॉरेस्ट में तो कोई लॉयन नहीं है, ये तो इम्पॉसिबल है। तो वो क्या करता है कि वो देखने के लिए जाता है रैबिट के साथ कि वो अनदर लॉयन कौन है। तो रैबिट कहाँ पे लेके जाता है, नियर अ वेल के पास, कुएं के पास। तो कुएं में बोल से बोलता है कि इसके अंदर देखो, इसके अंदर लॉयन है। When he look into the well, इस वेल के अंदर देखता है तो उसकी उसकी रिफ्लेक्शन दिखती है लॉयन की, और दूसरे लॉयन को देख के वो उसके अंदर जंप कर देता है वेल में, और उसकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है डीप वाटर में। ठीक है, जो क्लेवर रैबिट था उसने सारे ही एनिमल्स को बचा लिया। और इस स्टोरी का मॉरल क्या है, wisdom is the real knowledge. इतना क्लियर है? ये स्टोरी तो आप बचपन में भी पढ़ चुके होगे ऑलरेडी। ठीक है, तो आई होप आपको ये ग्रामर एंड राइटिंग सेक्शन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। सिर्फ लिटरेचर सेक्शन बच रहा है और हमारे इंग्लिश के practice paper खत्म, राइट। नेक्स्ट सब्जेक्ट के आपको कौन से practice paper चाहिए, आईटी का चाहिए या फिर आपको सोशल साइंस का चाहिए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, बिकॉज आईटी का ऑलरेडी, uh, मैं तीनों प्रैक्टिस पेपर्स जो है मैं वीडियो जल्दी जल्दी बना के मैं पोस्ट कर दूंगी, ठीक है, अपलोड कर दूंगी, तो वो वीडियो ज़रूर देखना। इसका रिव्यू रह रहा है, रिव्यू वीडियो मैं जल्दी डाल दूँगी, मुझे कल डालनी थी बट सॉरी मैं डाल नहीं पाई, बट मैं जल्दी ही अपलोड कर दूँगी। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। मुझे Telegram पे, Instagram पे और facebook page learn with shaifali पे फॉलो नहीं किया हो तो जल्दी से फॉलो कर लीजिएगा ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching, bye bye.